चुनाव आयोग ने पांच राज्यों में चुनावों की घोषणा कर दी है। Aam Aadmi Party के लिए चुनाव सत्ता पाने का एक साधन नहीं है। हमारे लिए ये एक पार्टी को बदल के दूसरी पार्टी का शासन लाने का जरिया नहीं है। पार्टियां बदलने से कुछ नहीं होगा। सत्तर साल हो गए पार्टियां बदलते बदलते, कुछ बदला? सब कुछ वैसा का वैसा है। हमें सिस्टम बदलना है, सिस्टम बदलना होगा, पूरा का पूरा सिस्टम बदलना होगा। Aam Aadmi Party के लिए चुनाव देश और समाज में परिवर्तन करने का एक जरिया है। हमारे लिए चुनाव बदलाव लाने का एक मौका है। आप जब चुनाव प्रचार के लिए निकलो तो इस समझ और इस भाव के साथ निकलना कि आप देश में एक बड़े परिवर्तन के लिए काम कर रहे हो। आप चुनाव प्रचार नहीं, देशभक्ति का काम कर रहे हो। इस चुनाव के जरिए आपका मकसद एक पार्टी बदल के दूसरी पार्टी सत्ता में लाना नहीं है, बल्कि आपका मकसद है भ्रष्ट व्यवस्था को उखाड़ के एक ईमानदार व्यवस्था लागू करना। दिल्ली में Aam Aadmi Party की सरकार ने यह साबित कर दिया कि बदलाव संभव है, चेंज इज पॉसिबल, परिवर्तन हो सकता है। आज तक इन पार्टियों ने हमें हमेशा ये बताया कि सरकार चलाना बड़ा मुश्किल काम है, सरकार चलाने में थोड़ी बहुत बेईमानी करनी पड़ती है। Aam Aadmi Party की सरकार ने यह साबित कर दिया कि सरकारें ईमानदारी से भी चल सकती हैं। इन पार्टियों ने आज तक हमें बताया कि चुनाव लड़ने के लिए खूब पैसा चाहिए और चुनाव जीतने के लिए बेईमानी करनी पड़ती है। Aam Aadmi Party ने यह साबित कर दिया चुनाव ईमानदारी से लड़े भी जा सकते हैं, जीते भी जा सकते हैं। आज तक हमें यह बताया गया कि सरकारी स्कूल ठीक नहीं हो सकते, सरकारी स्कूलों को कॉरपोरेट सेक्टर को दे देना चाहिए। आज तक हमें बताया गया कि गरीबों के बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं दी जा सकती। Aam Aadmi Party की दिल्ली की सरकार ने यह साबित कर दिया कि सरकारी स्कूल भी शानदार बन सकते हैं और गरीबों के बच्चों को अमीरों के बच्चों जैसी शानदार शिक्षा भी दी जा सकती है। ये पार्टियां पचहत्तर साल में भी सरकारी अस्पताल ठीक नहीं कर पाई, हमने पांच साल में ठीक कर दिया। तो हो तो सकता है, चेंज इज पॉसिबल, बदलाव संभव है, देश बदल तो सकता है। Aam Aadmi Party की दिल्ली की सरकार ने देश के लोगों को ये उम्मीद दी है, बहुत बड़ी उम्मीद दी है। ये संभव है, लेकिन आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है, कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। आज़ादी की लड़ाई की तरह है ये।
उस वक्त हम अंग्रेजों से लड़ रहे थे, आज हमारे सामने एक पूरा का पूरा भ्रष्ट तंत्र है, बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, उन पार्टियों के पास अथाह पैसा है। हमारे पास क्या है? हमारे पास हमारा जुनून है, हमारे पास हमारी देशभक्ति है। आज एक एक Aam Aadmi Party का कार्यकर्ता कसम खाए कि जब तक देश से इस भ्रष्ट व्यवस्था को उखाड़ नहीं फेंकेंगे तब तक चैन से नहीं सोएंगे। चुनाव आयोग ने कल चुनाव की तारीखों का ऐलान किया है। कोरोना के चलते चुनाव प्रचार पे कई पाबंदियां हैं, लेकिन डोर टू डोर प्रचार करना अलाउड है। आज से, अभी से डोर टू डोर प्रचार शुरू कर दो। कैसे करना है डोर टू डोर? जब भी किसी के घर जाएं तो सबसे पहले उनका हालचाल पूछें, उनके घर में सब लोग ठीक ठाक हैं, किसी को कोई बीमारी तो नहीं है। अगर उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो पहले उनकी मदद करें। चुनाव प्रचार भी हमारे लिए सेवा करने का एक मौका होना चाहिए। फिर उन्हें बताएं कि दिल्ली में Aam Aadmi Party की सरकार ने हमने क्या-क्या अच्छे काम किए हैं। उन्हें बताएं कि दिल्ली में हमने कैसे बिजली, पानी, स्कूल, अस्पताल, सड़कें ठीक कर दी। उन्हें बताएं कि Aam Aadmi Party की सरकार बनने पे उस राज्य में भी हम दिल्ली जैसे अच्छे काम करेंगे। याद रहे, हमें किसी दूसरी पार्टी वाले को गाली नहीं देनी, किसी के बारे में उल्टा सीधा नहीं बोलना, हमें केवल पॉजिटिव कैंपेन करना है। और हमें सभी पार्टी वालों के यहाँ जाना है। ये नहीं सोचना कि फलाना फलाना उस पार्टी का है, उसके घर जाने से क्या फ़ायदा होगा। ये मान के चलो सब अपने हैं, हमें सबका दिल जीतना है, सबको गले लगाना है। आपसे कोई पूछे कि Aam Aadmi Party हर चीज़ फ्री फ्री क्यों करती रहती है, तो उनसे पूछना, क्या ये सरकार का फर्ज नहीं कि देश के हर बच्चे को अच्छे से अच्छी शिक्षा मिले और फ्री में मिले? क्या ये सरकार का फर्ज नहीं कि देश के हर नागरिक को अच्छे से अच्छा मिल, इलाज मिले और फ्री में मिले? आज सरकार का मतलब हो गया है कि मंत्रियों और विधायकों को सारी सुविधाएं फ्री में मिलें और जनता दर दर की ठोकरें खाती रहे। हम सरकार की परिभाषा बदलेंगे। अब इसका उल्टा होगा, अब मंत्री और विधायक सेवा करेंगे और जनता को सारी सुविधाएं मिलेंगी।